नमस्कार, मैं मनीष कुमार, आप देख रहे हैं wifi manish adda। आज आप लोगों को बताने जा रहे हैं द्विघात समीकरण, जो कि बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक है। आप लोग ध्यानपूर्वक देखिएगा कैसे सॉल्व किया जाए क्वेश्चनों को। तो सबसे पहले हम आप लोग को बता दें रूल, इसका सूत्र क्या है, रूल क्या है, नियम क्या है, पहले नियम जान लेते हैं, इसके बाद हम लोग फिर क्वेश्चन को देखेंगे। तो दिया है ऐसे बहुपद जिसमें चर राशि का उच्चतम घातांक दो हो, द्विघात समीकरण कहलाता है। क्या कहलाता है? द्विघात समीकरण कहलाता है, जिसका चर राशि का उच्चतम घातांक दो हो। ठीक, तो उच्चतम घातांक जब दो होगा तो हमारा क्या कहलाएगा? द्विघात समीकरण कहलाएगा। तो ठीक है, देखते हैं। तो अब यहाँ पे पूछा है चर, चर के बारे में बताएंगे। पहले चर क्या है, चर देख लीजिए। चर बराबर होता है यक्स हो गया, वाई हो गया, ए हो गया, बी हो गया आदि जितने भी हैं वो सब चर में आते हैं। अचर किसे बोलते हैं? अचर देख लीजिए, अचर को एक, दो, तीन आदि अनंत तक जो होगा वो हमारा अचर होगा। ठीक, अचर अचर आप लोग जान गए। जो भी जैसे दिया है यक्स बराबर यक्स स्क्वायर बराबर नौ, ठीक, यक्स स्क्वायर बराबर नौ, ये क्या है हमारा, यक्स क्या है, ये चर है हमारा। ठीक है, और अचर किसे बोलते हैं हम, नौ, जो ये नौ है हमारा अचर है। ठीक, फिर हम देखेंगे क्या, अब पहले हम क्वेश्चन देख ले रहे हैं, पहले हम क्वेश्चन एक ले ले रहे हैं तो आप लोग को ज़्यादा समझ में आएगा। क्वेश्चन को देखिए, जैसे क्वेश्चन दिया क्या है, जैसे क्वेश्चन दिया है यक्स स्क्वायर माइनस दो बराबर जीरो, ठीक, यक्स स्क्वायर माइनस नौ बराबर जीरो। तो हम सॉल्व कैसे करेंगे देखिएगा। तो यक्स स्क्वायर बराबर नौ, ठीक, इसको हम बराबर में ले जाएंगे, यहाँ पे माइनस है तो यहाँ तो प्लस हो जाएगा। ठीक, तो अब क्या करेंगे, तो यक्स बराबर अंडर रूट नौ, एक स्टेप और बढ़ा के बता दे रहे हैं आप लोगों को। यक्स बराबर थ्री तीन गुणे तीन, ठीक है, तीन त्रिक का नौ, दो पेयर बन गया। तो अब हमें करना क्या है, हमें कुछ करना नहीं है अपने मन से, तो सीधा यहीं से यक्स बराबर एक को बाहर कर लीजिए, तो जो तीन का स्क्वायर होगा वो नौ होगा। ठीक है, जो तीन का स्क्वायर होगा वो नौ होगा, हम प्लस माइनस तीन लिख देंगे। ठीक है, हमें प्लस माइनस विशेष ध्यान देना है, यहाँ पे प्लस माइनस दोनों एक ही साथ लगेगा, या तो या तो हम लोग इस तरह भी लिख सकते हैं यक्स बराबर प्लस तीन, फिर या तो तथा माइनस तीन लिख सकते हैं, हम इस तरह भी लिख सकते हैं। ठीक, फिर दूसरा क्वेश्चन बता दे रहे हैं उसी तरह, तो आप लोग ज़्यादा समझ जाएंगे आप लोग। तो देखिए दूसरा क्वेश्चन क्या है, दूसरा क्वेश्चन जो दिया है, दूसरा क्वेश्चन देख लीजिए। दूसरा क्वेश्चन क्या दिया है, यक्स का स्क्वायर माइनस चौंसठ बराबर जीरो, ठीक। तो अब लोग, आप लोग ध्यान से देखिए, फिर वही सेम सेम चीज़ सेम चीज़ वही करना है। यक्स का स्क्वायर बराबर चौंसठ, चौंसठ को इधर बाहर कर लीजिए, यहाँ पे माइनस है, यहाँ तो प्लस हो जाएगा, प्लस लिखने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप लोग अपने हिसाब से लिख भी सकते हैं। फिर यक्स यहाँ पे चौंसठ कर दीजिए, यक्स बराबर इसको अंडर रूट में ले जाइए, चौंसठ, चौंसठ कितने का स्क्वायर होता है, कितने का वर्ग होता है, तो यक्स बराबर आठ गुणे आठ, आठ का जो स्क्वायर होता है वो चौंसठ होता है। तो हम एक आठ को बाहर कर लेंगे तो आठ जो अंडर रूट होता है, अंडर रूट का मतलब जो दो संख्याएं हों तो वही अंडर रूट का मतलब वही होता है, दो संख्याएं एक बाहर कर लेंगे तो हमारा वही स्क्वायर हो जाएगा। यक्स बराबर प्लस माइनस आठ, हमें प्लस माइनस की ज़्यादा ज़्यादा ध्यान देना है, प्लस माइनस हमें ज़्यादा ध्यान देना है, ठीक है। तो हम इसको अब एक प्रकार से और लिख सकते हैं, प्लस माइनस आठ। अगर हम प्लस माइनस नहीं लिखेंगे तो हमारा सवाल गलत हो सकता है, हमारा क्वेश्चन आंसर गलत हो जाएगा। तो हम इसको या तो इस तरह लिखिए, यक्स बराबर प्लस आठ या माइनस आठ, तो हमारा आंसर सही माना जाएगा। और एक चीज़ दोस्तों बता दें आप लोगों को, गुणा करते जहाँ माइनस गुणे माइनस होगा, ठीक, तो वहाँ प्लस हो जाएगा, ठीक है। जहाँ माइनस गुणे माइनस होगा वहाँ प्लस होगा, तो फिर जहाँ माइनस गुणे प्लस होगा वहाँ पे माइनस होगा, ठीक। जहाँ प्लस गुणे माइनस होगा वहाँ पे माइनस ही होगा, जहाँ प्लस गुणे प्लस होगा तो वहाँ पे प्लस ही होगा। अगर जैसे माइनस में जब गुणा होगा तो वहाँ पे माइनस ही हमारा भारी पड़ेगा प्लस पे, ठीक, सीधे तौर पे जान लें, ठीक है दोस्तों। अगले वीडियो अगले अगले वीडियो में दूसरा कुछ बताएंगे दूसरे विधि से, आप लोग ध्यानपूर्वक उसको दे, भी देखिएगा। तो दोस्तों अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें, अपने दोस्तों के पास भी शेयर करें, आप अपने दोस्तों के पास भी शेयर करें, और सब्सक्राइब करते वक्त बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि जो भी वीडियो डालें आप लोगों के पास जल्द से जल्द पहुंच जाए। धन्यवाद।